Hello friends, नमस्ते। मैं हूं Pushpa, pushpa real vlog channel में आप सभी फ्रेंड्स का एक बार फिर से मैं बहुत बहुत स्वागत करती हूं। कैसे हैं आप सभी? आशा करती हूं सभी ऑल फ्रेंड्स अच्छे होंगे। फ्रेंड्स मैं भी अच्छी हूं। और आज की ब्लॉग की शुरुआत मैंने करी है साढ़े नौ बजे से। अभी साढ़े नौ का टाइम हो रहा है। तो फ्रेंड्स अभी साढ़े नौ के आसपास का टाइम हो रहा है और अभी मैं बाहर का मौसम दिखाती हूँ आप सभी को। बहुत ज़्यादा ही वाली बारिश है आज, बहुत बारिश हुई है। सुबह से ही बारिश थी, इतनी ज़्यादा बारिश, इतना आंधी और तूफ़ान की सुबेरे साढ़े पाँच बजे नींद खुल गई थी मेरी, क्योंकि मैं ना इस विंडो के साथ, ये विंडो दिख रही है ना, ये बस मैं इसी साइड में सो सोती हूँ ना रात को, इसी साइड में सोती हूँ तो बाहर का सारा मौसम दिखता है। बाहर थोड़ी भी हलचल होती तो मुझे पता लगता है। तो साढ़े पाँच के आसपास में खूब तेज़ आंधी तूफ़ान और बारिश, खूब ज़्यादा वाली बारिश हुई है, जो बोलते हैं ना हैवी रनिंग, उस टाइप से आज बारिश हुई है। ये देखिए खेतों में पानी लग चुका है, देख सकते हो आप। ये देखिए पूरे खेत, चरी का खेत है ये, चरी बोई हुई है यहाँ पर। वहाँ सामने रहती हैं वो टैंक दिख रहा है, चद्दर डली हुई, उसमें रहती हैं गाय। तो यहाँ पर ही चरी बोई हुई है और इस चरी को अच्छा खासा पानी मिल गया, देख सकते हो आप, पूरा पानी पानी हो रखा है पूरा। रोड पे भी मैं दिखाती हूँ, बहुत बारिश हुई है फ्रेंड्स आज भी। देखिए पूरा रोड पे भी बहुत पानी गिरा हुआ है, बहुत बारिश। और वेदू के पापा तो आज नौ के आसपास गए हैं, वो आठ बज के पैंतालीस मिनट में ड्यूटी चले जाते हैं, लेकिन वो भी बहुत आज मतलब लेट गए। सोचा बंद हो जाएगी बारिश, लेकिन आज मौसम देखकर लग नहीं रहा है कि बारिश बंद होगी, एकदम अंधेरा टाइप मौसम हो रखा है। ये देखिएगा इधर से आ रही है बारिश, ये देखिए, वो देखिए सामने,
एक मिनट, मेरा केक है।
तो इधर वाली बारिश है। और पूरा आंगन पानी पानी हो रखा है। अभी तो कम है, मैंने देखी सुबह तो इतना ज़्यादा बारिश था ना कि सूजरेक वगैरह मैं यहाँ रखती हूँ, यहाँ रहता है मेरा सूजरेक, यहाँ पे इस दरवाजे के थोड़ा सा यहाँ पर, लेकिन उसे मैंने हटा के फिर वहाँ किया और डोर ये।
मैं छोटे बच्चे
और यहाँ पर ये देखिए
बना देती हूँ, मैं भी अपने बेटे के लिए बना देती हूँ, बेचारे बेटे मेरे। ये निकाल दूँ पहले।
ये वैसे तो रोज़ आंगन में खेलती हैं, आंगन बहुत ज़्यादा गीला है आज तो। अभी मैं वाइपर से निकालूंगी सारा पानी, लेकिन मुझे नहीं लगता कोई फ़ायदा होगा क्योंकि आज बारिश पूरे दिन है। और तो फिर
हेलो,
हेलो। तो बच्चों को ज़्यादा घर में भी नहीं बंद करके रख सकते, ये डेली खेलती हैं तो ये इनके बस की बात भी नहीं है घर में रहना। ये बहुत परेशान थी तो इनको इस तरीके से सीढ़ियों पर बैठा दिया है।
देखो अब मैं तो अपने मेरे बेटे के लिए कैसे बना
सीढ़ियाँ पूरी सूखी है, साफ़ भी है और सूखी है। तो यहाँ पर ये आराम से खेल रही हैं। और चलिए तो आ गई हूँ मैं अपने किचन में और शुरू कर दिया फटाफट से अपने सारे काम।
बहुत।
और हस्बैंड ऑफिस गए, उसके बाद मैंने पंद्रह मिनट का बीच में गैप ले लिया था और पंद्रह से बीस मिनट के गैप के बाद मैं दोबारा किचन में आई हूँ आप लोग को बाहर का मौसम दिखाकर। तो चलिए कर लेते हैं फटाफट। सिर्फ मॉर्निंग का खाना पीना, जो खाना पीना बनता है मेरा सुबह का खाना पीना, झाड़ू, चाय पानी, यही काम हो पाया है। और साढ़े नौ पौने दस का टाइम हो चुका है अभी और अभी मेरा पूरा काम पड़ा हुआ है। तो मैं बस अब लग गई हूँ नॉन स्टॉप। अभी मैं बिल्कुल फटाफट से सारे काम निपटाऊंगी। तो सबसे पहले मैंने सिंक से, किचन से ही शुरुआत की है। जितने भी खाए पिए चाय पानी के बर्तन थे सारे अच्छे से मैंने देखिए धुल दिए हैं और धुलकर उसके बाद में पूरा काउंटर और सिंक एरिया और टाइल्स वगैरह सब अच्छे से साफ़ कर दूँगी। तो अब मैं जो है वन बाई वन लग के सारा काम निपटा लूँगी। फ्रेंड्स, मैं जब तक नहीं करती हूँ काम तब तक नहीं करती हूँ। ऐसे तो बहुत कम होता है कि सुबह में मेरे काम लेट हो, क्योंकि मेरा रूटीन सेम है, मतलब उठने का टाइम सेम है, तो मेरा टाइम टू टाइम सारा काम आराम से हो जाता है टाइम पर। लेकिन कई बार बस यही होता है, बारिश वगैरह हो जाती है ज़्यादा सुबह में, तो थोड़ा सा कभी कभार आधा पौन घंटा लेट हो जाता है, तो उसमें मेरा थोड़ा सा रूटीन आगे पीछे हो जाता है। लेकिन उस टाइम पर भी मैं ना एकदम फास्ट होकर कर लेती हूँ काम कि हाँ मुझे इतने इतना काम इतने टाइम में निपटा देना है। तो बस यहाँ पर वही है, फटाफट मैंने पहले किचन एरिया साफ़ किया और किचन एरिया साफ़ करने के बाद मैं आ गई हूँ आगे वाले रूम में। तो यहाँ पर ये बेड जो है बिल्कुल फ्री है, लेकिन ये फ्री होने की वजह से इस पे मेरा डेली का दस पंद्रह मिनट का बीस मिनट का काम पड़ा होता है। सारे खिलौने बेदू के यहाँ पर फीके होते हैं, क्योंकि ये खाली दिखता है ना, तो हम लोग भी क्या करते हैं, आए आते जाते जैसे कभी कुछ फेंक दिया कभी कुछ फेंक दिया कि चलो अब इस पर रख देती हूँ, बाद में रख दूँगी। तो कल कपड़े धोए थे थोड़े बहुत, ये थोड़े से हल्के से गीले थे, तो बस यही है, खाली था रहता है ना ये बेड, तो ये इस तरीके से यूज में हम लोग ले लेते हैं। तो मैंने यहाँ डाल दिए थे कि चलो बेड पे पड़े रहेंगे और रात भर में सूख जाएंगे, तो वही था, रात भर में अच्छे खासे कपड़े सूख गए थे। तो ये बेड सुबेरे भरा हुआ ही रहता है हर रोज़। तो बस इसकी फटाफट मैंने सफाई कर दी, सारे खिलौने भर दिए बेदू के, और हस्बैंड शूज़ वगैरह आज न्यू डाल कर गए तो वो बॉक्स वगैरह था वो भी ठीक कर दिया, कपड़े थे वो भी तय लगा दिए और बेड ठीक कर कर मैं आ गई हूँ पीछे वाले रूम में। तो बस इसी तरीके से मैं एक के बाद एक के बाद अपने काम निपटाती निपटाती चलती हूँ। और यहाँ पर मैं आई तो यहाँ पर सबसे पहले कूलर साफ़ किया मैंने। तो यहाँ पर ही देखिए मेरी दवाइयाँ आई, मैं कल गई थी और लेकर आई दवाइयाँ भी। तो पहले पंद्रह दिन की लाई थी, फिर बोला था दिखाने का मुझे, तो मैंने कहा चलो दिखा लेती हूँ एक बार और, उसी पर्ची पर दिखाना था मुझे, तो फिर मैं दिखा कर आई।
फिर मुझे पंद्रह बीस दिन की दवाइयाँ दे दी गई है तो मैं ले आई हूँ क्योंकि पहले से मैं काफ़ी बेहतर हूँ। तो बस दवाइयाँ मैंने सेव करके अच्छे से रख दी है और कूलर वगैरह साफ़ कर दिया और उसके बाद में इधर आ गई हूँ बेड की तरफ। तो बेड भी मेरा देख सकते हो पूरा मेसी पड़ा था अभी और बस अब इसकी भी मैं फटाफट से जितना भी यहाँ पर सामान था, जैसे ठंड बारिश होती है ना तो हल्का सा ठंड सा लगने लगता है, तो ब्लैंकेट वगैरह छोटा मोटा जो भी था मैंने सब हटाकर तय लगा कर अच्छे से रख दिया, बेड झाड़ कर और मैंने सेट कर दिया। ये वाला बेडशीट मुझे बहुत अच्छा लगता है मेरे बेडशीट में, मतलब कई कलर में है ना ये, तो बहुत अच्छा लगता है। तो यहाँ पर मैंने बस अपना रूम वगैरह पहले क्लियर कर दिया और झाड़ू वगैरह सुबह लगी गई थी, अब मुझे लगाना है पोछा। उससे पहले मैं आ गई हूँ बाहर क्योंकि बच्चे खेल रहे थे तो मेरा आधा दिमाग यहाँ भी चल रहा था कि बाई चांस यदि ये उतरते हैं तो टाइल्स पर ना बहुत तेज़ फिसलने का डर होता है फ्रेंड्स, और ये लोग कई बार फिसलते भी हैं। पर ये ना अकेले होते तो रोते नहीं हैं, लेकिन इसी तरीके से हादसे होते हैं बच्चों के साथ। यदि टाइल्स बहुत डेंजर होती है, इससे यदि आप बाई चांस यदि फिसल जाओ तो चोट बहुत ज़्यादा आती है। तो मैंने सोचा पहले मैं ना यहाँ का पूरा आंगन साफ़ कर देती हूँ, सारा पानी निकाल देती हूँ। जिस दिन बारिश होती है उस दिन मेरा बरामदा बहुत अच्छे से धुल जाता है। और अभी भी देखिए टिप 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 बारिश हो ही रही है रिमझिम वाली। तो फटाफट से मैं पूरा बरामदा अच्छे से पानी साफ़ कर कर और सुखा कर आ गई हूँ। तो बाहर की सफाई मेरी क्लियर हो गई और उसके बाद मैं आ गई हूँ अपने रूम में, तो रूम में किचन में सॉरी। तो बस अब यहाँ किचन से ही मेरा झाड़ू का शुरुआत हो या पोछा का शुरुआत हो फ्रेंड्स मैं किचन से ही करती हूँ। तो यहाँ पर बस मैंने किचन से ही पोछे की शुरुआत कर दी और फटाफट पोछा कर लेते हैं पूरे घर का। और बारिश जिस दिन होते हैं फ्रेंड्स उस दिन घर में बहुत मतलब चिप चिप टाइप गंदगी सी हो जाती है। तो उस दिन थोड़ा सा मतलब जैसे डिटॉल वगैरह हो गया, लाइजोल वगैरह हो गया, वो डाल कर लगाती हूँ पोछा ताकि थोड़ी सी खुशबू हो और मतलब थोड़ा सा अच्छा रहे। तो बस फटाफट मैंने किया पोछा और पोछा करने के बाद फ्रेंड्स मैं नहा ली। नहाने के बाद आज कपड़े नहीं धुले क्योंकि फिर वही मौसम की वजह से आलस लग गया कि चलो अभी बारिश हो रही है रहने देती हूँ, यदि मौसम दोपहर तक ठीक हुआ तो दो तीन चार बजे के लगभग मैं धो लूँगी कपड़े। तो बस नहा धोकर मैं आ गई हूँ घर के मंदिर में और यहाँ आकर मैंने कर दी है पूजा। वैसे तो मेरे हस्बैंड अभी सुबह सुबह में सारी मतलब भगवान नहलाना पूजा पाठ सब हस्बैंड जी करते हैं, लेकिन मैंने अभी अभी तक कुछ खाया नहीं था, मैं लग गई थी बस सफाई में। तो मैंने कहा अब सफाई में लगी हूँ तो नहा धो के खाऊंगी। तो मैंने कहा चलो अभी तक नहीं कुछ खाया है तो भगवान की पूजा और कर लेते हैं। तो फटाफट से मैंने भी धूप बाती कर कर एक लोटा जल दिया सूर्य देवता को और उसके बाद मैं आ गई हूँ किचन में। और अब कर लेते हैं लंच नाश्ता जो भी कह लो, क्योंकि अभी साढ़े ग्यारह के ग्यारह ऐसा ही टाइम हो गया था, इतना ही काम निपटाते निपटाते। फिर मैं छत पे भी चली गई थी तो वहाँ भी थोड़ा बहुत अपने पौधों के साथ थोड़ी बहुत सफाई करी थी मैंने। तो बस ऐसे एक दो काम करते करते ना टाइम का पता ही नहीं लगता, सुबह का टाइम का तो बिल्कुल पता नहीं लगता। तो आज मैंने बनाई थी दाल रोटी मूंग की जो दाल होती है ना, हरी मूंग की दाल, वो और रोटी बनाई थी और दही वगैरह था। तो बस यही हम लोगों का खाना पीना था। तो फाइनली अभी खाना पीना खा लिया है और खाना पीना खा कर दवाई वगैरह भी ले ली है। और आज बारिश इतनी तेज़ थी तो उसकी वजह से मैंने बेदू को बिल्कुल नहलाया नहीं है, बस उसके हाथ मुँह धोकर उसे उसके कपड़े चेंज कर दिए मैंने। तो जिस दिन तेज़ बारिश होती है, क्योंकि अब धीरे धीरे मौसम सर्दी की तरफ बढ़ रहा है, धीरे धीरे ठंड की तरफ मौसम जा रहा है, तो बच्चों के ऊपर थोड़ा विशेष ध्यान रखना पड़ता है। या तो ज़्यादा ठंड होना तो फिर बच्चों को ना नहलाकर सिर्फ हाथ मुँह धोकर कपड़े ही चेंज कर दो, तो मैंने वही किया। उसके बाद मैं लग गई हूँ अपना मोस्ट इम्पोर्टेंट काम करने। और जैसे कि आप सभी को पता है कि तीज तीज है, हरतालिका तीज छः तारीख को। तो ये आ, मेरा ब्लॉग जो है ये है चार तारीख का। तो मैंने कहा चलो भाई अब एक दिन का ही बीच में अंतर पड़ रहा है, फटाफट से। अब तक मेरे को ये आलस आ रहा था कि मैं कर लूँगी कर लूँगी, अभी तो टाइम है, अभी तो टाइम है। तो मैं हरतालिका तीज करती हूँ फ्रेंड्स, और बस उसी की तैयारी में लग गई हूँ। और इस बार कैसे क्या करूँगी सब अच्छे से मतलब डिटेल में मैं बता ब्लॉग में शेयर करती चलूँगी। तो फ़िलहाल मैं हरतालिका तीज के लिए कपड़े वगैरह निकाल रही हूँ कि चलो अब देख लेती हूँ कि मुझे फाइनली पहनना क्या है। मुझे बहुत आलस लगता है ये सब काम में ना, लेकिन अब जैसे तीज हो गया, छठ हो गई हमारी, करवा चौथ वगैरह, इन पर कोरे कपड़ों की ज़्यादा ज़रूरत होती है। ये हमारे कुछ व्रत ऐसे हैं जिन पे जिनमें कुछ नियम विशेष होते हैं, कोरे कपड़े, कोरे चूड़ियाँ, कोरा श्रृंगार वगैरह का। तो मैंने कहा चलो देख लेते हैं कि मेरे पास क्या क्या चीज़ें हैं, तभी तो फिर जो नहीं होगा वो एक दिन पहले मतलब लाया जाएगा। तो बस ये साड़ी है, ये साड़ी देखिए कितनी प्यारी है, ऑरेंज और बैंगनी कलर की कॉम्बिनेशन में है ये ऑरेंज, और ये देखिए कितनी प्यारी है ना। तो ये बहुत अच्छी साड़ी है। तो अभी ये साड़ी मुझे मेरी जेठानी ने दी थी पिछले साल छठ पूजा में, घर में मैं जब गई थी तब मेरी बड़ी जेठानी ने ये साड़ी दी थी मुझे। तो ये कोरी की कोरी रखी है और साड़ी बहुत खूबसूरत है। तो बस यही साड़ी मैं इस बार करवा सॉरी तीज पर पहनने वाली हूँ। और ब्लाउज़ दो तीन पीस निकाले मैंने, तो दो तीन पीस निकाले तो इसमें से मुझे ये देखिए दो, एक पूरा गोल्डन कलर का है और एक हल्का रेड गोल्डन कलर में ये, तो ये वाला मुझे थोड़ा सा ठीक लग रहा है कि इसके साथ मैं पहन लूँगी, क्योंकि ब्लाउज़ सिलवाने का भी टाइम नहीं है मेरे पास। और यहाँ पर फ्रेंड्स ना साड़ी नाम नाम मात्र पहनते हैं, बिल्कुल नहीं पहनते। तो यहाँ पर ब्लाउज़ वगैरह स्टिच कराना मेरे को बहुत मुश्किल वाला काम लगता है, ये लोग अच्छे से नहीं करते हैं, तो पैसा भी ले लेते हैं और ठीक से नहीं करते हैं, और फिर महंगी साड़ियाँ साड़ियों की ब्लाउज़ बिगड़ जाए तो वो भी अखरता है। तो मैं ब्लाउज़ नहीं सिलवाऊँगी, तो पेटीकोट मेरे पास पहले का ही है और साड़ी हो ही गई और ब्लाउज़ भी सेट निकाल लिया है मैंने। और ये है चूड़ी कलेक्शन, तो चूड़ी का सेट वगैरह भी मेरे पास है। ये कड़े आप देख रहे हैं, तो जो मेरी पुरानी फ्रेंड्स है उन्हें तो पता होगा, ये कड़े वो हैं जो मेरे को मेरी मम्मी ने मायके से दिए थे। चूड़ी का सेट पूरा, मतलब पूरा नहीं, ये ऑरेंज चूड़ियाँ तो मैं मार्केट कभी आती जाती रहती हूँ ना, तो होता नहीं हम औरतों का कि कोई चीज़ पसंद आ जाए और कम प्राइस में भी मिल जाए और अच्छी भी होती है तो हम ले लेते हैं कि चलो ले लेते हैं, आगे कभी काम आएगी, रखी रहेगी। तो मेरे साथ इस बार वही है कि इस बार मैं अभी कोई फजूल खर्चा नहीं करने वाली हूँ। मेरे पास जो पहले रखा हुआ है वो वही चीज़ों से मैं इस बार का तीज मनाने वाली हूँ। और ये देखिए बिल्कुल कोरा सेट है चूड़ी का, इसी से मैं इस बार का तीज मनाऊंगी। तो इस बार मुझे ना साड़ी लेनी है ना चूड़ियाँ लेनी है, क्योंकि ये देखिए।
ये मेरे पास पहले की ही मेरी कुछ मम्मा की दी हुई, मेरी मम्मी ने दी दी थी वो, और कुछ मैंने ख़रीद के रखी हुई थी। तो ये कोरा सेट है पूरा का पूरा, तो इस बार का काम चल जाएगा। मैं बस वही चेक कर रही थी कि जो थोड़ा सा स्केच वगैरह हो गया होगा ना इसमें, तो मैं निकाल दूँगी। तो सारी चूड़ियाँ ठीक थी, बस एक येलो चूड़ी में ना एक चूड़ी थोड़ा सा चटकी हुई थी तो वो मैंने हटा दी। तो बस ये रहा दो डिब्बा कोरा कोरा, तो इससे भी मेरा काम हो ही जाएगा। और हम औरतें फ़िज़ूल का ख़र्चा करने से सभी बचते हैं, मैं भी बचती हूँ, पूरी कोशिश करती हूँ। तो ये रहा मेरा देखिए तीस का सामान, जो कि कुछ इतना है और कुछ थोड़ा बहुत लेना है, तो वो बस अब एक दिन के बीच में हम ले लेंगे। छोटा मोटा सामान लेना है, मेन इंपॉर्टेंट होता है हम लोगों के लिए साड़ी या सूट जो भी पहनना है वो चीज़ है या नहीं, प्लस में उसके साथ मैचिंग का चूड़ी वगैरह। बाकी तो छोटा मोटा सामान था वो श्रृंगार वगैरह का या प्रसाद वगैरह भगवान का, मतलब जो भी श्रृंगार का सामान वगैरह चढ़ना होता है वो सब। तो मुझे अब हेडेक ख़त्म हो गई कि मुझे ज़्यादा बड़ी शॉपिंग नहीं करनी है। चलिए तो अब इस वीडियो को मैं एंड करती हूँ। आप सभी बहनों को मेरी तरफ से हरतालिका तीज की खूब सारी बधाई। मिलती हूँ अच्छे से ब्लॉग।